इस Law of Attraction तक्नीक का नाम है Whisper Manifestation टेखनीक. अक्सर हम देखते हैं कि जो बात हमारे दिल में है, वो हम दूसरे इंसान के सामने एक्स्प्रेस नहीं कर पाते हैं. यहां आपके दिल में पनपता हुआ प्यार या कोई ऐसी बात हो सकती है, जिसे आप दूसरे इंसान से बोलने में असज हो, शायद आप उन्हें कोई सची बात बताना चाहते हो, पर आपको डर है कि वो इंसान इस बात से कैसे प्रतिक्रिया, रेक्ट करेगा. या फिर आप चाहते हैं कि सामने वाला खुद आपके पास चल कर आए और जो आप उससे सुनाना चाहते हैं, वो आप से बोले. जैसा कि कुछ लोगों की दिली तमन्ना हो सकती है, कि कोई मुझे आकर प्रुपोस करे या फिर मेरा बॉस खुद ही मुझे अप्रेजल में एक अच्छा सा हाइक दे दे. क्या आप भी ऐसा ही कुछ चाहते हैं अपने जीवन में? क्या आप भी मन ही मन ये पंक्तियां दोहराते हैं, कि लफजों में कहना सकू, बिन कहे भी रहना सकू? यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि आज हम एक ऐसी ही तक्नीक आपके साथ शेयर करने वाले हैं, जिसके साथ आप जो भी इस तरह की विशिस नानिफेस्ट करना चाहते हैं, वो आप चुटकी में कर पाएंगे. तो क्या आप कयार है उस तक्नीक को डीटेल में समझने के लिए, ताकि आज तक आपने जो भी बात इस बंद दिल में दबा कर रखी थी, वो बाहर आ सके और आप हलका महसूस कर सके. हमने कभी ना कभी यह महसूस किया होगा कि हमारे अंदर ही अंदर एक बेचानी सी चलती रही होती है, और अब हम बस यह चाते हैं, कि या तो हम सामने वाले से बात कह दे या खुट सामने वाले हमारे से वो बात बोल दे. मैं देख पा रहा हूँ कि आप इस सोच में है कि क्या ये विस्पर मानिफेस्टेशन तक्नीक है वही तक्नीक है जिसके साथ हम सामने वाले से आपने दिल की बात कह सके या फिर उस इनसान से ही बोलवा सके इस विस्पा मानिफेस्टेशन तक्नीक की मदद से आप जानेंगे की कैसे आप अपने विशिस की वाइब्रेशनल एनरजी को पावरफुल बना सकते हैं और बिना इनसान के फिजिकल कॉंटाक्ट में आये हुए आप अपनी बात उन तक पहुँचा सकते हैं या फिर वो इनसान खुद आपके पास आकर वो सब कहना शुरू कर दे जो आप हमेशा से सुनाना चाते थे कुछ इस तरह की आप बहुत दिन से सामने वाले से कुछ खास कहना चाते हैं और अचानक एक दिन वो इनसान खुद आपके पास आकर वही खास बात आपसे कह दे। हाँ, रोमते खड़े करनी जैसा अनुभव होगा। क्या आप इस अनुभव को असल जिन्दगी में महसूस करना चाते हैं। तो आए फिर हम जान लेते हैं कि हमें वो कौन-कौन से स्टेप्स लेने हैं जिससे हम इस विस्पर मैनिफेस्टेशन तक्नीक को अपने विश्पूरी करने में आसानी से लगा सकते हैं और मन चाहे रिजाल्स पा सकते हैं। एक, सबसे पहले आपको एक शांत जगा चुननी होगी। यहां वो जगा होनी चाहिए जहां आपके नाजदिक कोई भी ना आ सके। यहां आपका कमरा हो सकता है या आप अपनी सहुलियत के हिसाब से कोई भी दूसरी जगा भी चुन सकते हैं। दो, जब आपने वो एकांत जगा चुन ली है, तो अब आपको उस जगा पर आपने दिमाग को फोकस करना है। अपने ध्यान को फोकस करने की कोशिश करें। कोशिश करें कि आपके अंदर कोई और विचार या बात नहीं आए। तीम इस स्टेप में आपको उस इनसान की छवी मन में बनाना है, जिससे आपको दिल की बात कहनी है। या फिर यह वो इनसान हो सकता है, जिससे आप खुद के लिए कुछ खास बोलवाना चाते हैं। अगर आपको इस step में कुछ confusion हो तो आप चिंता न करें, क्योंकि आगे हम इन दोनों cases को real life उदाहरन के तौर पर समझेंगे. 4. आप खुद में यह तै कर ले कि आखिर उसी इनसान से आपको वो कौन सी बात कहनी है या फिर कहलवानी है. इस step में अगर आप सफल हो गए, तो ये whisper manifestation तक्नीक आपकी जिन्दगी बदल देगी, क्योंकि यहाँ हम clarity की शक्ती देखेंगे. 5. आपको आपने visualization की शक्ती को दिखाना होगा. आपको यहाँ पर देखने की कोशिश करनी है, कि आप उस खास इनसान के सामने बैठे हैं, आपकी आखें उस खास इनसान की आंखों में देख रही हैं, और आप आपनी wish उस खास इनसान के कानों में बोल रही हैं. जब आपने उपर के पाचो स्टेप्स चल लिये हैं, तो इस यूनिवर्स का शुक्रिया अदा करे, बोले कि आप उनके लिए कितने एहसान मंद है, कि आपने अपने दिल की बात आज जाहिर कर ही दी या वो बात सुन ली जो आप हमेशा से सुनाना चाहते थे। उस खुश्णुमा ख्याल में डूबे रहे और इस असीम शक्ती को धन्यवाद दे, जिसने आज आपकी इच्छा को पूरा करके दिखाया है।